हे राम, तुम्हारे कितने नाम हैं, तुम्हारे कितने रूप हैं और तुम किस जाति से हो?
हे शबरी, मेरा कोई नाम नहीं है, मेरा कोई रूप नहीं है, मेरी कोई जाति नहीं है, मेरा कोई मैं भी नहीं है। मैं तो बस तुम हूं, तुम्हारी भावना।
भारतीय समाज में कब और कैसे पैदा हुई जाति प्रथा? कहाँ से आई यह प्रथा? क्या मनुस्मृति को महाराज मनु ने नहीं लिखा? तो किन लोगों ने मनु के नाम पर बना डाले ऊंच नीच के नियम और वर्ण व्यवस्था? क्या भारत में वर्ण व्यवस्था का विचार किसी बाहरी सभ्यता से आया? वो बाहरी सभ्यता के लोग कौन थे जिन्होंने भारतीय समाज को सदैव के लिए ऊंच नीच की अदृश्य और अस्पृश्य रेखा से बांट दिया? आइए जानते हैं प्राचीन ग्रंथों के स्वाध्याय में विशेष रुचि रखने वाले वरिष्ठ पत्रकार सुधीर राघव से।
दर्शकों नमस्कार, Dil Delhi Desh में आपका स्वागत है। मैं हूं सुधीर राघव और आप देख रहे हैं कार्यक्रम प्राचीन ग्रंथों से। आज हम बात कर रहे हैं भारतीय समाज के बारे में कि भारतीय समाज में ऊंच नीच की प्रथा कहाँ से आई, कहाँ से किसने कब ये तय किया कि कौन सी जातियाँ ऊंच मानी जाएंगी और कौन सी जातियाँ नीच मानी जाएंगी। अगर आप प्राचीन भारतीय समाज को देखते हैं तो उसमें इस तरह का वर्गीकरण नहीं है। राजा हरिश्चंद्र जो कि राम के पूर्वज थे, भगवान राम के पूर्वज थे, उन्होंने डोम के घर में पानी भरा, उन्होंने डोम के घर में काम किया। डोम जो शमशान घाट का रक्षक था और उस और राजा हरिश्चंद्र इक्ष्वाकु कुल के राजा थे, प्रतापी राजा थे और उन्होंने ये सिद्ध किया कि कर्म ही सबसे बड़ा है, राजा भी कर्म से छोटा है। इसी तरह से इक्ष्वाकु के कुल में बाद में भगवान श्री राम ने शबरी के झूठे बेर खाए, निषाद से मित्रता की। ऐसे बहुत से उदाहरण भारतीय समाज में मौजूद हैं, लेकिन उसके बावजूद समाज में हमें दिखता है कि ऊंच नीच की भावना, जाति आधारित ऊंच नीच की भावना है। ये भावना आखिर कहाँ से आई? ये भावना भारतीय नहीं है, ये भारतीय समाज की भावना नहीं है। मूलतः सिंधु घाटी में भी इस तरह के संकेत नहीं मिलते हैं कि समाज किसी ऊंच नीच के वर्गीकृत वर्गीकरण में बटा हुआ था। तो फिर ये भावना कहाँ से आई? तो हम जब खंगालते हैं दूसरे समाजों को, उसी काल की अन्य सभ्यताओं को, तो हमें इसके बारे में कुछ जानकारी मिलती है। खासकर मेसोपोटामियन सभ्यता में असीरियाइयों के समाज को जब हम देखते हैं तो पाते हैं कि वहाँ पर ऊंच नीच का वर्गीकरण बहुत ही मजबूत था, ईसा से दो हज़ार साल पहले भी।
यानी ईसा से दो सहस्राब्दी पहले से वहाँ के समाज में, असीरियाई समाज में ऊंच नीच की भावना मौजूद थी। असीरियाई समाज में जो सबसे उच्च समाज था, जो सबसे कुलीन समाज था, वो Demu Asur था, यानी वो स्वयं को Asur के पुत्र कहते थे और अविलम के नाम से जाने जाते थे। ये एक तरह से वही दर्जा रखते थे जो भारतीय समाज में ब्राह्मणों ने हासिल किया है। वहाँ दूसरा दर्जा रवि का था। रवि जो उच्च कुलीन थे, जो शासन संबंधी कार्य ही देखा करते थे और रक्षा का दायित्व जिनके पास था, जैसे कि हमारे समाज में क्षत्रियों को जो दर्जा दिया गया, वो दर्जा वहाँ रवि के नाम से जाना जाता था और ये कुलीन लोग थे। बाकी का जो असीरियाई समाज था वो दो भागों में बटा हुआ था। एक वो लोग थे जो कि सरकारी कामों को करके भूमि प्राप्त करते थे, भूमि का पट्टा प्राप्त करते थे या अपनी आजीविका चलाते थे या क्रय विक्रय का कार्य करते थे, उन्हें एलू कहा जाता था। इनका भी समाज में थोड़ा बहुत सम्मान था। तीसरा जो दर्जा था वो भारतीय शूद्रों की तरह जिन्हें देखा जाता था, वो सबसे नीचे का तबका था, जिसमें कि दास आते थे और इन्हें स्लू हलू कहा जाता था। जिनमें दास आते थे उन्हें स्लू हलू कहा जाता था। और दास भी दो तरह के थे। असीरियाई समाज में दास भी दो तरह के थे। एक दास वो थे जिन्हें चेटटेल कहा जाता था। चेटटेल दासों में वो दास आते थे जिन्हें विदेश से अपहरण करके लाया जाता था, जिन्हें बंदी बनाकर लाया जाता था। वो दास जो थे, विदेशियों की संख्या इसमें ज़्यादा होती थी, बाहर वालों की, मतलब असीरियाई समाज से अलग समाजों के जो लोग होते थे वो इनमें ज़्यादा होते थे, बंधक दास हुआ करते थे। दूसरी तरह के दास इसमें वो थे जो ऋण की वजह से बने, जिनके पूर्वजों ने ऋण लिया या जिन्होंने ऋण लिया और चुका नहीं पाए, उन लोगों को दास बना लिया जाता था। तो इस तरह से असीरियाई समाज जो है उच्च और नीच के चार वर्गों में बटा हुआ था। इस बात के पर्याप्त संकेत मिलते हैं कि असीरियाई समाज उस काल में बहुत सी कलाओं में और बहुत सी कथाओं को रचने में बेहद निपुण था। और इसी असीरियाई समाज से काफ़ी पहले उरू से, असीरिया के उरू से अब्राहिम निकल के पश्चिम की ओर गए थे, दक्षिण पश्चिम की ओर गए थे और अब्राहिम ने खुद का एक अपना धर्म स्थापित किया और ईश्वर के प्रेरणा बताते हुए दक्षिण और पश्चिम में धार्मिक रिवाजों को चलाया। और उनकी सफलता से प्रेरित होकर असीरियाई समाज सभी दिशाओं में निकले लोग और उन्होंने पूरब तक अपनी मौजूदगी दर्शाई।
ईसा से करीब आठ सौ से नौ सौ साल पुराना रामायण को माना जाता है और उस काल में भी एक Asur का जिक्र आता है, रावण का जिक्र आता है। और रावण के जो परिवार है वो काफ़ी पहले दक्षिण में आकर बसा है। कुबेर ने लंका को बसाया है और ये कहा जाता है, ग्रंथ में प्रमाणित तौर पर ये लिखा गया है कि कुबेर ने लंका का निर्माण किया है। रावण के परिवार ने, ऋषि पुलस्त्य के परिवार ने दक्षिण में आकर बसावट की। पुलस्त्य Asur कुल के नहीं थे, लेकिन उनकी जो रिश्तेदारी बाद में हुई है उनके पुत्र की, जो रावण के पिता की, वो असुरों के समाज में हुई है और इस वजह से रावण जो थे वो भी Asur कहलाए। तो असुरों का एक समाज सक्रिय था उस समय में। और ये Asur क्या वही Asur थे जिन्हें असीरिया में जो खुद को Demu Asur कहते थे, या कोई और समाज था, ये अलग से शोध का विषय है। लेकिन एक शब्द हूबहू असीरिया से लेकर भारत तक में पाया जाता है। और आप देखेंगे कि जो बड़े पैमाने पर जो पलायन हुआ है असीरिया से, वो चौथी सदी में हुआ है, जब रेशम रूट पर असीरियाइयों ने लूट मचाना शुरू किया तो चीन के सम्राट ने हमला करके असीरियाइयों को खदेड़ दिया। और ये असीरियाई जब बड़े पैमाने पर भागे असीरिया से, तो हिमालय के दक्षिण पश्चिम में बसे ये, जिसमें कश्मीर से लेकर जम्मू कश्मीर से लेकर गुजरात तक असीरियंस की बड़ी बसावट के साक्ष्य और संकेत हमें मिलते हैं। ये ईसा से चार सौ साल पहले की बात है। और हमें एक चीज़ और ध्यान में रखनी चाहिए, जैसा कि हमने बताया कि राम जो हैं, इक्ष्वाकु कुल के राम जो हैं वो शबरी के झूठे बेर खाते हैं, निषाद के मित्र हैं। मगर इसी राम कथा में एक कथा और आती है, वो शंभूक के वध की आती है। वाल्मीकि रामायण के उत्तरकांड में तिहत्तरवें से लेकर छिहत्तरवें सर्ग तक ये कथा आती है, शंभूक के वध की कथा आती है। इस कथा को ये माना जाता है कि उत्तरकांड जो बड़े पैमाने पर है वो छेपक है, यानी बाद में जोड़ा गया है। रामायण का अपना रचना काल है, वो राम का रचना काल है, वो आठ सौ से नौ सौ ईसा पूर्व के आसपास का रचना काल है। और ये रचना काल निकलता है अगस्त से मुनि अगस्त से राम भेंट करते हैं, और अगस्त का जो अगस्त संहिता का रचना काल है वो नौ सौ से हज़ार साल पुराना माना जाता है। तो रामायण भी इसी के आसपास की होनी चाहिए, राम भी इसी काल के आसपास के होने चाहिए, इसमें संदेह की गुंजाइश नहीं बचती है। अब हम आते हैं छेपकों पर, लेकिन छेपकों से आने से पहले एक चीज़ और मैं आपको बता देता हूं कि जो हमारे वेद थे वेद पहले गए थे, गा, गायन के जरिए आगे बढ़ते थे एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी की ओर, लेकिन इन्हें महाभारत काल में फिर से लिखा गया। महाभारत काल का जो समय माना जाता है वो ईसा से पाँच सौ से सात सौ साल के बीच माना जाता है, रामायण काल के बाद का माना जाता है। इसकी बड़ी वजह यह है कि महाभारत में बुद्ध का जिक्र नहीं है, जबकि जैन धर्म, चारवाक पंथियों, जैन पंथियों का जिक्र आता है। तो इसलिए ये स्पष्ट है कि वो बुद्ध काल से पहले का है। तो ईसा से पाँच सौ छह सौ साल पहले महाभारत काल के दौरान जब वेद लिखे गए और बाद में व्यास के नाम पर बहुत से लोग लंबे समय तक लिखते रहे और ये छठी सातवीं सदी तक लिखा जाता रहा। व्यास के नाम पर चीज़ें गढ़ी जाती रहीं, जोड़ी जाती रहीं चीज़ ग्रंथों में, प्राचीन ग्रंथों में। इसका उल्लेख राजा भोज करते हैं, जिसका संदर्भ सत्यार्थ प्रकाश में स्वामी दयानंद भी देते हैं। तो इसका जिक्र करने से पहले मैं आपको बताता हूं कि ये किस तरह से जोड़ा जा रहा था। सबसे पहले जो वेदों में जो जोड़ हुआ, सबसे पहले वहाँ जाति को परिभाषित करने की कोशिश की गई और इस संदर्भ में और इसके संदर्भ में मैं आपको एक श्लोक सुनाना चाहूँगा। तो आ, मैडम ए आई, क्या आप हमारे लिए यजुर्वेद के तीसवें अध्याय का पांचवा श्लोक आ, बता सकती हैं?
जी अवश्य, मगर आप इसे मेल वॉइस में सुनना पसंद करेंगे या फीमेल वॉइस में? जी, आपके अनुरोध पर पढ़ रही हूँ यजुर्वेद के तीसवें अध्याय के पांचवें मंत्र का यह अंश। ब्राह्मणे ब्राह्मणम क्षत्राय राजन्य मरुद्भ्यो वैश्यं शूद्रन तपसे।
जैसा कि श्लोक में बताया गया है कि ब्राह्मणे ब्राह्मणम क्षत्राय राजनयम मरुद्व्यो वैश्यम तपसे शूद्रम, यानी कि विद्या के प्रसार करने वाले को ब्राह्मण, राजनय यानी कि राजकाज करने वाले को क्षत्रिय, मरुदव्य यानी कि भौतिक पदार्थों का क्रय विक्रय करने वाले को वैश्य, और तपसे, इस शब्द पर गौर करिएगा कि तपसे शूद्रम यानी तप करने वाले, श्रम करने वाले शूद्र हैं। और जब यजुर्वेद में ही कहा जा रहा है कि तप करने वाले शूद्र हैं, श्रम करने वाले शूद्र हैं, तो वाल्मीकि रामायण के जो उत्तरकांड का जो क्षेपक है शंबूक वध, उसमें शंबूक का वध जो है तप करने पर ही किया जा रहा है। वो पेड़ से उल्टा लटक के तप कर रहा है और ये जोड़ दिया गया है कि भाई राम जाते हैं और तलवार से उसका सर काट देते हैं, जबकि राम धनुर्धर हैं, वो तलवार नहीं चलाते हैं।
तो इसके क्षेपक होने के कई साक्ष्य हमें मिलते हैं। यजुर्वेद खुद कह रहा है कि तप से शूद्रम, तप ही शूद्र की पहचान है। तो लेकिन पहले जातियां बत, बताने के लिए क्षेपक किए गए कि कौन क्षत्रिय है, कौन ब्राह्मण है, कौन शूद्र है, कौन वैश्य है। और पहले की जो व्याख्याएं वो बहुत लचीली हैं ताकि विरोध का सामना ना करना पड़े, कार्य के आधार पर बांटने की कोशिश है। मगर जब वो असी असीरियाई लोग कह सकते हैं या जो भी Asur लोग हैं, जब वो प्रभावशाली हो जाते हैं, असुरों ने कई बार देवताओं को हराया है, ऐसा हमारे यहाँ आता है। और जब वो Asur समाज प्रभावशाली हो जाता है तो वो अपने मनमाने तरीके से लिखता है, या फिर वो चीज़ें दर्ज कराई जाती हैं कि वो लोग हैं वो मुख से उत्पन्न हुए हैं ब्रह्मा के। तो जो अब्राहिम के मानस पुत्र कहते थे असीरिया में, उसी तरह से हमारे यहाँ अवधारणाएं आई ब्रह्मा के मानस पुत्रों की। और उसके बाद जो दूसरी अवधारणा आई कि भुजा से, तीसरी जंघा से, चौथी पैरों से। तो इस तरह से जो है समाज में ऊंच नीच भाव पैदा किए गए। और ये जाहिर तौर पर लगता है कि ये आयातित भाव थे, क्योंकि धर्म ग्रंथों का जब हम बारीकी से अध्ययन करते हैं तो पाते हैं कि जो क्षेपक हैं वो मनोवैज्ञानिक आधार पर, अपनी भाषा के आधार पर, शब्दों के आधार पर इतने भिन्न हैं कि उन्हें साफ तौर पे माना जा सकता है ये कि ये मूल प्राचीन भारतीय गायन का हिस्सा नहीं है, मूल भारतीय वैदिक साहित्य का हिस्सा नहीं है, इन्हें बाद में इनका मनोविज्ञान आयातित है। तो इस तरह से ऊंच नीच की जो भावना भारतीय समाज में आई वो पूरी तरह से आयातित है। वो सिंधु घाटी की सभ्यता नहीं है, वो भारतीय सरस्वती सभ्यता का हिस्सा नहीं है, वो भारतीय समाज का हिस्सा नहीं है। तो आज Dil Delhi Desh में इतना ही, जल्द ही फिर मिलते हैं ऐसे ही नए विषय के साथ। धन्यवाद। हाँ, इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, लाइक करें, अगर वीडियो पसंद आता है तो मित्रों के साथ शेयर करें। आपका आभार।